आज हम लोग क्लास टेन का फर्स्ट चैप्टर जो है डेवलपमेंट, उसका क्वेश्चन आंसर क्वेश्चन आंसर नहीं, Objective Questions करेंगे, क्योंकि इस वर्ष 2021-22 का जो हमारा सेशन है उसमें दो टर्म में एग्जाम होगा, आप सबों को पता है, term one and term two. तो टर्म वन में जो है वो मल्टीपल टाइप क्वेश्चंस आएंगे। तो मैंने मल्टीपल टाइप्स क्वेश्चन तो नहीं बनाया है, डायरेक्ट आंसर लिखा है, ताकि बच्चे को अगर आपको डायरेक्ट आंसर पता है तो मल्टीपल चॉइस में वो आंसर रहेगा ही हंड्रेड परसेंट। तो चूंकि आपको डायरेक्ट आंसर पता है तो आप इजीली उसको टिक कर सकते हैं और आपका समय भी बच जाएगा कि आ, चार आंसर को आप पढ़कर उसको चुने, उसको देखें, ऐसा समय तो आपके पास एनफ टाइम भी बच जाएगा, आप रिवीजन भी आसानी से कर लेंगे और ओ एम आर सीट जो मिलेगा उसको आप आसानी के साथ कलरफुल भी बना लेंगे, मतलब कहने का मतलब उसके साथ आसानी के साथ होली भी खेल लेंगे। Is it clear? तो इसीलिए मैंने यहाँ पर जो भी क्वेश्चन लिया हूँ वो डायरेक्ट फॉर्म में लिया हूँ, ताकि आप आसानी से मल्टीपल टाइप क्वेश्चन कर सकें। हालांकि जब मैं यूनिट टेस्ट आप लोगों का लूँगा तो आप उस समय क्या पाएंगे कि मल्टीपल टाइप क्वेश्चंस है, तो उस समय आप ऐसा फील करेंगे कि इट इज़ सो ईजी। तो मैंने लगभग पूरे बुक से क्वेश्चंस को लेने का प्रयास किया हूँ और उम्मीद है कि इससे बाहर से क्वेश्चंस बोर्ड में नहीं पूछे जाएंगे। मुझे पूर्णतः विश्वास है कि 10 क्वेश्चन जो आएंगे उसमें से, इसी में से कम से कम 8 क्वेश्चन तो आपको ज़रूर मिल जाएंगे, क्योंकि मैंने लगभग पूरा बुक ही कवर कर लिया है और ये स्वाभाविक है कि जो सिलेबस है उसी से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। So now let us start. अब हम लोगों को स्टार्ट करना चाहिए और ये क्या है देखिए। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि total income of the country divided by its total population is known as per capita income. तो ये दो चीज़ को डिफाइन कर दिया, पहला तो कर दिया कि पर कैपिटा कहते किसको है और दूसरा पर कैपिटा इनकम को हम लोग कैलकुलेट कैसे करते हैं। दूसरा जो हमारा है बेटा, development of a country can generally be determined by its per capita income. तो पूरे विश्व में पर कैपिटा इनकम के आधार पर ही वर्ल्ड बैंक जो है यह डिसाइड करता है कि कौन सा कंट्री डेवलप्ड है और कौन सा कंट्री अंडर डेवलप्ड है या डेवलपिंग स्टेज में है। Is it clear? Next जो है, proportion of literate population in the seventh and above age group is called literacy rate. तो जो सात साल से ऊपर या सात साल के लोग हैं वहीं से हम लोग लिटरेसी रेट की गणना करना प्रारंभ करते हैं और सात साल से नीचे वाले बच्चे को हम लोग लिटरेसी रेट के अंतर्गत नहीं रखते हैं।
14 to 15 age group of children is included for calculating net attendance ratio. तो नेट अटेंडेंस रेशियो को कैलकुलेट करने के लिए हम लोग किस एज ग्रुप के बच्चे को रखते हैं? 14 to 15 age group of childrens को रखते हैं। कई एक बुक में आपको मिलेगा 6 to 10 years age group के बच्चे को नेट अटेंडेंस रेशियो के रूप में रखते हैं, लेकिन आप उस पर ध्यान नहीं देंगे क्योंकि हमारी जो बुक है वो एन सी ई आर टी की बुक है और एन सी ई आर टी की बुक में ये लिखा हुआ है कि 14 से 15 एज ग्रुप ऑफ चिल्ड्रन को ही हम लोग नेट अटेंडेंस रेशियो में रखेंगे कि कितने बच्चे जो है रेगुलरली स्कूल अटेंड कर रहे हैं, मतलब कितने बच्चों ने अपना नाम स्कूल में रजिस्टर्ड कराया है जो 14 से 15 एज ग्रुप के हैं। नेक्स्ट है बेटा per capita income method is used by the World Bank to classify the countries. मैंने पहले ही, अ, ये में कह दिया था, development of the country can generally be determined by its per capita income. तो यह किसके द्वारा क्लासीफाई किया जाता है बेटा? वर्ल्ड बैंक के द्वारा। मैंने सेकंड वाला में ही इसको एक्सप्लेन किया था। नेक्स्ट है बेटा sustainable development focus on more uses of abiotic resources. Abiotic resources जो होते हैं, एबायोटिक और दूसरा होता है बायोटिक, जिसको हम लोग लिविंग एंड नॉन लिविंग के रूप में भी जानते हैं। तो ये जो होता है हमेशा ए एबायोटिक रिसोर्सेज को ही फोकस करता है। कौन? Sustainable development. और मैंने कल भी आपको पढ़ाया था कि sustainable development is a process in which we fulfil our present need and also preserve for futures so that the future may enjoy the life and without harming the environment. तो इन्वायरमेंट को इसमें हार्म नहीं होना चाहिए, इस तो उसी को हम लोग बोलते हैं बेटा सस्टेनेबल डेवलपमेंट। नेक्स्ट हमारा जो है वो है कि if there are 5 person in a family and their total income is rupees 20,000, the average income of each person will be rupees 4,000। तो मैंने एवरेज इनकम कैसे निकाला? तो total income divided by total population, जो हमारा फर्स्ट नंबर पॉइंट्स था पर कैपिटा इनकम को निकालने के लिए, तो उसी प्रकार से ईच फैमिली का, ईच पर्सन जो फैमिली मेंबर्स हैं उनका निकालने के लिए हमने क्या कर दिया, total income divided by total number of family members. तो 20,000 divided by 5 is equal to 4,000। Next हमारा है बेटा resources which will be exhausted after years of use are non renewable resources. तो दो प्रकार के रिसोर्सेस होते हैं बेटा, एक को बोलते हैं रिन्यूएबल और दूसरे को कहते हैं नॉन रिन्यूएबल। तो जो एक लंबे समय के बाद समाप्त हो जाएँगे उसका रीजनरेशन संभव नहीं किया जा सकता। एक्सहॉस्टेड का मतलब खत्म हो जाना, तो अगर वो ख़त्म हो गया तो ऐसे रिसोर्सेज को हम लोग बोल देंगे बेटा नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज। और जो फिर से जनरेट हो जाता है उसको क्या बोलते हैं बेटा? रिन्यूएबल रिसोर्सेज। नेक्स्ट पॉइंट जो हमारा है बेटा, average income of the country and the average income is the same as per capita income. तो पर कैपिटा इनकम को हम लोग तीन नाम से जानते हैं। पर कैपिटा इनकम एक हो गया, दूसरा उसको बोलते हैं बेटा एवरेज इनकम, और तीसरा उसी को बोलते हैं average income of the country, क्योंकि total income generated by the country divided by total population of that country, इसीलिए वो हमारा क्या कहलाता है बेटा? Average income of the country. Next हमारा है बेटा human development report as prepared by UNDP. तो कल ब-, कुछ बच्चे पूछ रहे थे कि एचडीआई क्या होता है sir, human development index actually होता क्या है। तो ये जो मैंने आप लोगों को बतलाया था कि इसमें तीन मेन क्राइटेरियाज को लिया गया है, जिसमें नेट अटेंडेंस रेशियो रहता है, अ, हेल्थ स्टेटस रहता है, अ, दूसरा पर कैपिटा इनकम रहता है। तो इस प्रकार से तीनों को जोड़कर डिवाइड कर देंगे थ्री से, तो ये बन जाएगा हमारा ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स। तो ये जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जो है उसका गणना कौन करता है, उसको प्रिपेयर कौन करता है, तो एक संस्था है जिसका नाम है यूएनडीपी। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, more days of work and better wages is developmental goal for the landless rural labours. तो हमारा एक टॉपिक हुआ करता, अ, होता है बेटा फर्स्ट चैप्टर में कि different people has different goals. तो एक गोल जो होता है किसी के लिए बेटा कंस्ट्रक्टिव होता है तो दूसरे के लिए वो क्या हो जाता है, डिस्ट्रक्टिव हो जाता है। तो इसी कारण से हर एक लोगों का अपना एक नोशंस है, एक थॉट है, एक व्यू है, एक विचार है, और उस विचार के हिसाब से वो मानते हैं कि डेवलपमेंट का मतलब क्या होता है। तो अगर गांव में लैंडलेस लेबर है, मतलब जिनके पास लैंड नहीं है, वो लैंडलॉर्ड के ऊपर डिपेंडेंट करते हैं, डिपेंडेंट रहते हैं, उनके यहाँ काम करते हैं और उसके बदले में उनको वेज मिलता है, तब उनका सर्वाइवल होता है, वो अपना जीवन यापन करते हैं। तो वैसे लोगों के, वो वैसे लोगों का कहना है कि डेवलपमेंट का मतलब है कि हमको लगातार मैक्सिमम दिन काम मिले और जब मैं काम करूँ तो बेटर वेजेज हमको प्राप्त हो। नेक्स्ट हमारा है बेटा, money can not buy all goods and services that we may need to have a good life. तो मनी हम सभी के लिए ज़रूरत है। मनी जो है वो हमारे लग्जूरियस लाइफ को जीने में मदद करता है। मनी एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट थिंग है, लेकिन कुछ जगह ऐसे होते हैं जहाँ पर मनी का कोई इम्पोर्टेंस नहीं रह पाता है। क्यों नहीं रह पाता है? क्योंकि ऐसा देखा गया है बेटा कि मनी जो है कभी भी पॉल्यूशन फ्री इन्वायरमेंट हमको नहीं दे सकता है, चाहे मेरे पास करोड़ों रुपया क्यों ना हो। दूसरा जो है, जो अभी पेंडेमिक में तुमने देखा कि लोगों के पास पैसे बहुत थे, फिर भी उन्होंने अपना लाइफ खो दिया।
कोरोना के कारण। तो ऐसा हुआ क्यों? क्योंकि बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं, list of things required for a good life, उसमें पैसे की ज़रूरत नहीं है, खाली उसमें इन सब चीज़ों की ज़रूरत है जिसमें लिस्ट हमने कहा। तो लिस्ट में हमने दो का एग्जाम्पल लिया है, जैसे full protection from infectious disease, pollution free environment. तो अगर ऐसा हमारे साथ हो रहा है तो हमारा लाइफ काफ़ी सुखमय रहेगा। थर्टीन नंबर क्वेश्चन कहता है बेटा H D I stands for human development index that focus on life expectancy, gross enrolment ratio for three levels of schooling, per capita income या नेशनल इनकम भी उसको कह सकते हो। तो एच डी I का फुल फॉर्म हो गया बेटा ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स। <clears throat> और उसके क्राइटेरिया क्या क्या है, मतलब उसके उसमें कौन कौन से कंपोनेंट्स कौन कौन से रहते हैं। तो पहला है तुम्हारा लाइफ एक्सपेक्टेंसी। लाइफ एक्सपेक्टेंसी का मतलब हुआ कि a newly born baby how many years he will survive. एक कोई बच्चा आज जन्म लिया तो वह अपना कितना जन्मदिन मनाएगा और कितने सालों तक मनाएगा, उसको बोलते हैं बेटा लाइफ एक्सपेक्टेंसी। तीसरा, दूसरा हमारा gross enrolment ratio for three levels of schooling. तो तीन प्रकार का स्कूल होता है बेटा, स्कूलिंग सिस्टम होता है, एक हायर सेकेंडरी होता है, एक सेकेंडरी स्कूल्स होता है और एक मिडिल स्कूल्स होता है। तो कहता है कि इन सब में तीनों लेवल में कितने बच्चे ने अपना नाम इनरोल कराया है, स्कूलों में अपना नामांकन कराया है और लोगों का पर कैपिटा इनकम क्या है। तो ये तीन कंपोनेंट है और इसी तीन कंपोनेंट के आधार पर H U N D P I जो है वो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स को डिटरमाइन करता है और उस बेस पर कंट्री का मेजरमेंट करता है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा बेटा, Kerala has low infant mortality rate. तो सबसे कम बच्चे जो जन्म लेते हैं वो केरला में मरते हैं, वहाँ पर बच्चों की मृत्यु दर बहुत ही कम है। तो ऐसा क्यों है, क्या कारण है? तो उसका मेन कारण यह है कि बेटा Kerala has very high female literacy rate, मतलब वहाँ की जो महिलाएँ हैं वो हाईली एडुकेटेड है, वहाँ पर लिटरेसी रेट काफ़ी हाई है। और दूसरा जो मेन कारण है कि वहाँ पर एडुकेट एडिक्वेट हेल्थ फैसिलिटीज़ है, तो वहाँ पर हेल्थ सिस्टम जो है या हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो वेल डेवलप्ड है। तो ऐसे कंडीशंस में जो बच्चे जन्म लेते हैं वो वह बच्चे को आसानी से आसानी से अपनी जीविका को आगे बढ़ा पाते हैं, अपने जीवन को आगे बढ़ा पाते हैं। तो बोथ मदर एंड चिल्ड्रंस के लिए यह बेनिफिशियल हो जाता है। इसी कारण जो है केरल में इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट काफ़ी कम है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा है बेटा कि what would be the most promising source of energy 50 years from now and why. तो कहता है आज से 50 साल के बाद आ, किसी भी देश के लिए सबसे इम्पोर्टेंट सोर्स ऑफ एनर्जी क्या होगा? तो ऐसे तो बोला जाता है बेटा सोलर एनर्जी। तो तुमने देखा है कि हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मो-, दामोदर मोदी जी जो है सोलर एनर्जी के ऊपर काफ़ी जोर दिए हुए हैं। बहुत सारे सोल-, सोलर पैनल्स लगाए जा रहे हैं जो हम लोग ज्योग्राफी में पढ़ेंगे। दूसरा, कई एक ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पर बहुत तेज़ हवाएं चलती है, जैसे राजस्थान, तो वहाँ पर विंड एनर्जी को डेवलप किया जा रहा है। तो ये सभी जो है एनर्जी वो है नॉट एक्सहॉस्टेबल, कभी भी समाप्त होने वाले नहीं है। तो जब हमारा जो है, अ, कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी नष्ट हो जाएंगे तो non conventional source of energy इनको कहते हैं, जैसे solar energy, wind energy, tidal energy. तो ये सारे एनर्जी का आफ्टर 50 वर्षों के बाद सबसे ज़्यादा यूज होगा। नेक्स्ट पॉइंट हमारा है what will be the aspiration of an education urban employment youth. जो शहरों में रहते हैं, अ, लड़के, उनका सोच क्या है, डेवलपमेंट जो है उनका सोच क्या है, वो क्या सोचते हैं, वो क्या चाहते हैं। तो ये, वो यही चाहते हैं कि बेटा he will aspire for good job opportunity where his education can be made use of. जो कुछ भी उनको शिक्षा मिली है उस शिक्षा का वो सही ढंग से उपयोग कर सके। नेक्स्ट पॉइंट है बेटा what is B M I of overweight person. तो कल भी मैंने डिस्कस किया था B M I, body mass index. तो मैंने उसको बतलाया था कि total weight divided by, uh, total length का स्क्वायर कर देंगे। तो अगर उसका वैल्यू जो है 25 से ग्रेटर हो गया तो ओवरवेट कहलाएगा। तो 25 is the mark from where we can determine that whether we are overweighted और वी आर अंडर नॉरिश्ड। तो बॉडी मास इंडेक्स जो है हमारे, अ, बॉडी के न्यूट्रिएंट को देखता है, हम फिजिकली कितना फिट है उसको बतलाता है। नेक्स्ट हमारा है बेटा 18 number, development goals of different sections of our society can be achieved by democratic political process. तो जो भी हमारा डेवलपमेंटल गोल्स है वो different sections of our society का अलग-अलग है, इंडस्ट्रियलिस्ट का अलग है, रिच पीपल का अलग है, गर्ल्स का अलग है, स्टूडेंट्स का अलग है। तो ये सारे जो डिफरेंट लोगों का जो गोल्स है वो कैसे पूरा किया जाएगा, किस माध्यम से उसको, अ, उनके रिक्वायरमेंट को हम लोग फुलफिल कर सकते हैं। तो उसका जो माध्यम होता है बेटा उसको हम लोग बोलते हैं डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल प्रोसेस। तो डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल प्रोसेस के द्वारा हम लोग उसको फुलफिल कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, what will be the top priority in the development goal of landless labour.
तो उन लोगों का अभी हम लोग सेम क्वेश्चन पढ़े थे कि लैंडलेस लेबर का क्या डिमांड होता है, तो हम लोग पहले ही देख चुके थे कि more days of work and better wages उनका मेल डेवलपमेंटल गोल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, what will be the inspiration of an educated urban employment youth. अभी हम लोगों ने देखा था, तो उसमें हम लोग क्या पढ़े थे कि whatever the educations they have got it must be used in a better way. So he will aspire for good job opportunity, उनको एक अच्छा सा जॉब मिले और जहाँ पर वो अपने एडुकेशन जो उनका नॉलेज और स्किल्स है उसको सही ढंग से यूज कर सके। ये दोनों क्वेश्चन मैंने प्रीवियस भी डाला है। The developmental goal for a girl for a rich family is to get as much freedom as her brother gets. जैसा कि मैंने कहा था कि गर्ल्स का भी अपना डेवलपमेंटल गोल होता है, तो गर्ल्स भी जो है दो प्रकार की होती है, एक रूरल एरियाज में रहने वाली गर्ल्स और एक अर्बन एरियाज में रहने वाली गर्ल्स। फिर रूरल एरियाज में भी कुछ धनी लोग होते हैं तो कुछ गरीब लोग होते हैं। तो जो धनी लोग होते हैं उनके घरों में जो लड़कियां होती है उनका कहना है कि हमें भी फ्रीडम वैसा ही मिलना चाहिए जैसा कि हमारे भाई को मिल रहा है। और अगर इस प्रकार का फ्रीडम उसके फैमिली मेम्बर देते हैं तो वह मानती है कि ये सोसाइटी का डेवलपमेंटल गोल है। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखेंगे बेटा, if industrialist want more dams then why do local people resist it. जब हम किसी भी इंडस्ट्री को चलाने के लिए क्या ज़रूरत है बेटे, तो ज़रूरत है सर एनर्जी। और एनर्जी कहाँ से प्राप्त होगा बेटा, तो डैम से होगा। हाइड्रो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिसिटी का जो फॉर्मेशन होता है वो डैम से होता है। तो फिर ये जो गरीब लोग हैं, लोकल पीपल हैं, जहाँ पर डैम बनता है, वो लोग इसका विरोध क्यों करते हैं, रेसिस्ट क्यों करते हैं? तो उसके सामने मैंने तीन पॉइंट्स को रखा है कि उन्हें डर लगता है कि उन्हें उस स्थान से हटा दिया जाएगा, they will be displaced. दूसरा, उनको ये कहना है कि जो हमारा लैंड है जिसके द्वारा हम सर्वाइव करते हैं, जिसमें हम प्रोडक्शन करते हैं, वो सारा का सारा पानी में डूब जाएगा। So these lands will be submerged into the waters. And next point जो हमारा है, there will be no source of earning for livelihood. और हमको जब डिस्प्लेस कर दिया जाएगा, हमारा लैंड पानी में जब डूब जाएगा, तो हमारे पास जीने खाने के लिए कोई साधन नहीं बचेंगे। तो ये तीन कारणों के कारण जो है लोकल पीपल अक्सर रेसिस्ट करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है बेटा, what brings about not a stable income. ऐसा क्या है जो आपके स्टेबल इनकम को निर्धारित नहीं करता है? तो एनी काइंड ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट। जैसे मान लिया जाए कि आप डेली वेज पर काम कर रहे हैं, आज काम मिला तो ठीक है, नहीं काम मिला तो फिर आपका स्टेबल इनकम नहीं रहेगा। तो हम लोग इसको बोलते हैं informal source of informal employment, जो मतलब रेगुलर नहीं रहता। तो एनी काइंड ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट जब हमारे सामने आ जाता है तो स्टेबल इनकम खत्म हो जाता है। Is it clear? Next question है बेटा, beside seeking more income there is something people resent, मतलब अवॉइड, what is it? तो कहता है कि आ, उनको बहुत सारा, आ, उनकी आमदनी बहुत सारा है, लेकिन कुछ एक चीज़ें जो होती है जो उनके जीवन में निराशा ला देती है, वो निराशा जो है उसको वो नहीं पसंद करते हैं। वो क्या है कि बहुत ज़्यादा उनको पैसा मिले लेकिन उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन हो, भेदभाव की नीति अपनाया जाए, जो अक्सर वर्किंग प्लेस में देखा जाता है। सोसाइटी में भी ये चीज़ देखा जाता है कि लोग जो है एक दूसरे के साथ डिस्क्रिमिनेट करते हैं, तो ऐसा डिस्क्रिमिनेशन कोई भी व्यक्ति पसंद नहीं करता है। नेक्स्ट बेटा है कि more income means more of economical things, मतलब अगर लोगों का इनकम बहुत ज़्यादा है तो इसका मतलब ये हुआ कि वे आसानी से एक लग्जूरियस लाइफ जी सकते हैं, मटीरियल थिंग्स को परचेज कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा जो है बेटा वो है कि नॉन मटेरियल बेनिफिट्स। अब देखो मैंने बार बार कह रहा था कि मटेरियल थिंग्स को खरीद सकते हैं, अब तुरंत मैंने एक क्वेश्चन डाला है कि नॉन मटेरियल, तो नॉन मटेरियल में क्या आ जाएगा? जिस मतलब नॉन मटेरियल का मतलब हो गया बेटा जिसको कि हम मेजर नहीं कर सकते हैं, जिसको हम अपने नेकेड आई से देख नहीं सकते हैं, सिर्फ फील कर सकते हैं, तो उसको बोलते हैं बेटा नॉन मटेरियल। तो non material benefits which increases the welfare of the population, तो नॉन मटेरियल थिंग्स भी जो है वह भी लोगों के जीवन को ऊपर उठाता है। तो इसमें क्या क्या आ सकता है? तो उसमें आ सकता है medical insurance, health, education, ETC. ये सारे के सारे किस में आएँगे बेटा? नॉन मटेरियल थिंग्स में आएँगे। नेक्स्ट हमारा है बेटा इनकम पर कैपिटा। इनकम या फिर per capita income is the most common method of measuring economic development. ये अभी हम लोग पहले भी कर चुके हैं। Countries with per capita income of US dollar 12,056 per annum and above according to the uh, survey of 2017 are rich country. वे सभी देश जहां पर बारह हजार छप्पन रुपया पर साल डॉलर के रूप में, रुपया नहीं बेटा गलत हमने कह दिया, डॉलर अगर लोग अर्न करते हैं तो वहाँ पर हमारा जो होगा उस कंट्री को हम लोग बोलेंगे रिच कंट्री। और जहाँ पर <coughs> लोग केवल 955 डॉलर या उससे कम अर्न करते हैं तो वैसे कंट्री को हम लोग बोलेंगे बेटा लो इनकम कंट्री और under developed countries. So per capita income is calculated in dollar for all countries. तो डॉलर में सभी कंट्री के आ, का मेजरमेंट जो होता है इनकम वो डॉलर में होता है, क्योंकि डॉलर जो है बेटा पूरे विश्व के लिए एक यूनिवर्सल करेंसी है।
नेक्स्ट हमारा है बेटा द पीडीएस. पीडीएस का मतलब होता है पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। इसको हिंदी में बोलते हैं बेटा सरकारी राशन दुकान। तो पीडीएस सिस्टम जो है वो हेल्प करता है क्या चीज़ में, न्यूट्रिएंट फूड को प्रोवाइड करने के लिए, ताकि गरीब लोगों को अच्छा भोजन मिल सके और सस्ते दर पर मिल सके। तो बहुत सारे सरकारी राशन की दुकानें खोली गई है जहाँ पर गरीब लोगों को सस्ते दर पर न्यूट्रिएंट फूड प्रोवाइड किया जाता है। Where is the ground water over use, मतलब वेयर is तो कहने का मतलब कि बहुत सारे स्टेट्स हैं, तो वो सारे स्टेट्स में सबसे ज़्यादा ग्राउंड वाटर का यूज कहाँ पर होता है, ओवर यूज कहाँ पर होता है, तो आप याद रखेंगे पंजाब, क्योंकि पंजाब जो है एग्रीकल्चर में सबसे आगे है और वहाँ पर आ, लोग ग्राउंड वाटर का ही मैक्सिमम यूज करते हैं for irrigation of their lands. Next point है बेटा allowing increase in the level of exhaust fumes emitted by cars, uh, by buses, trucks, etc. accelerate environmental degradation. अगर जैसे अभी आपने देखा था कि दिल्ली गवर्नमेंट में केजरीवाल साहब है, तो केजरीवाल ने पॉल्यूशन को कम करने के लिए क्या कहा कि ऑड और इवन नंबर में गाड़ियां चलेगी, एक दिन ऑड नंबर की चलेगी तो दूसरे दिन इवन नंबर की चलेगी। दूसरा उन्होंने ये भी कहा कि आप लोगों से मेरा काइंड रिक्वेस्ट है कि आप लोग पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज करें इन प्लेस ऑफ कार्स को, in place of personal bikes को, ताकि पॉल्यूशन को कम कर सके। तो यहाँ पर वर्ड है बेटा अलाउ करना। अगर कोई स्टेट्स अलाउ करता है कि आप मैक्सिमम कार यूज कर सकते हैं, बसेस यूज कर सकते हैं, ट्रक्स यूज कर सकते हैं, तो उससे हमारा क्या हो जाएगा बेटा, इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन स्टार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा है बेटा about 300 districts have reported a water level decline of over 4 metres during the past 20 years. तो लगभग 20 सालों में 300 डिस्ट्रिक्ट्स ने यह रिपोर्ट किया है कि हमारे स्टेट्स में, हमारे डिस्ट्रिक्ट्स में ग्राउंड वाटर का लेवल लगभग 4 मीटर नीचे चला गया। Is it clear? तो 4 मीटर का मतलब तुम समझ जाओ कि मेरे ख्याल से हो गया बारह, बारह से भी ज़्यादा, बारह फुट से भी ज़्यादा पानी नीचे चला गया है। The Middle East has the maximum amount of petroleum reserves can be made use of. तो ऐसे बहुत सारे हैं, जैसे रसिया है बेटा, अमेरिका है, यूएसए के नाम से है, यूके है, यूनाइटेड किंगडम है। तो उसी प्रकार से एक मिडिल एशिया भी है जहाँ पर मतलब ना दुबई, कुवैत और मतलब गल्फ कंट्रीज ज़्यादा है मैक्सिमम, ईरान, इराक है, ये सभी मिडिल ईस्ट में आते हैं। तो ऐसा देखा गया है कि सबसे ज़्यादा पेट्रोलियम का भंडार जो है, रिजर्व्स कहाँ पर है, तो मिडिल ईस्ट में ही है। तो इस प्रकार से मैंने पूरे चैप्टर्स का वीडियो बना दिया है Objective question. अगर आप इसको रटोगे तो हंड्रेड परसेंट है कि तुमको टेन अपॉन टेन आ जाएगा। Thank you.